Hey friends, how you doing? काफ़ी दिन हो गए था मैं इस चैनल पे एक्टिव नहीं था। ऑफ कोर्स कुछ वीडियोस मैं अपना ड्रीम शॉट चैनल में बना रहा था, कंपैरेटिवली उसमें ज़्यादा कंसिस्टेंट रहता हूँ, बट मुझे लगा कि इसमें भी ज़्यादा वीडियोस मुझे डालना चाहिए। एंड मैंने जब इस चैनल को खोल के देखा, to my pleasant surprise I had a decent number of followers, so I am thankful to you. आज हम बात करेंगे yashraj mukhate के बारे में। अगर आप यूट्यूबर हो या अपना यूट्यूब चैनल बनाने में इंटरेस्ट रखते हो, आपने ये नाम तो सुना ही होगा। राशि सॉन्ग का एक मीम आया था, उसके बाद yashraj mukhate viral हो गए। और उनका ये पोस्ट है, अगर आप देखोगे वो यहाँ पे ये बोल रहे हैं कि 19 अगस्त 2020 को ही हैड 6.8 सब्सक्राइबर्स, 28 अगस्त 2020 को दे वर 1 मिलियन सब्सक्राइबर्स, और जिस दिन उन्होंने पोस्ट किया ही हैड 2.5 मिलियन सब्सक्राइबर्स। ये जो पोस्ट है ना, ये रियलिटी से थोड़ा दूर है। मतलब वो जो बोल रहे हैं वो झूठ नहीं बोल रहे हैं, लेकिन मैं बस आपसे ये बोल रहा हूँ कि इस नंबर से डोंट गेट कैरिड अवे, क्योंकि सच्चाई कुछ और है। काफ़ी लोग जब मुझसे व्हाट्सएप में बात करते हैं और कुछ यूट्यूबर्स जब मेरे साथ इसके बारे में बात करते हैं, मोस्ट ऑफ देम फील ये बंदा लकी हो गया। देखो कैसे 6000 सब्सक्राइबर्स थे, एक वीडियो viral हो गया, now he has millions of followers. Frankly मैं चाहता हूँ कि इसका असलियत क्या है मैं आपको दिखाऊं, ताकि आप उसमें कुछ समझें और उसको इनकॉर्पोरेट करें। So let's see what it is. देखो यहाँ पे जब मैं पूरा नीचे जाता हूँ और मैं देखता हूँ, there are a lot of videos. सबसे पहला वीडियो जब मैं देखता हूँ, देखो this was his first video, at least YouTube में अभी जो अवेलेबल है उनमें से फर्स्ट वीडियो ये है। यहाँ पे he is playing a piano, किसी और का कंटेंट चोरी नहीं किया है, कोई मूवी का क्लिप चोरी नहीं किया है, खुद का ओरिजिनल कंटेंट है। और ये कब अपलोड किया गया था? 2011, बहुत पहले। उसके बाद एट इयर्स एगो, एट इयर्स एगो उन्होंने दो वीडियो अपलोड किया। ये एक ऐसे टाइम था जहाँ पे यूट्यूबर्स बहुत कम हुआ करते थे, तभी इन्होंने अपलोड करना शुरू कर दिया था। लगभग छः साल पहले उन्होंने one two three four five six six videos upload किया और वो अपलोड कर ही रहे हैं। मतलब जस्ट इमेजिन 2020 को around the time of June July उनको कैसे लग रहा होगा। इतने साल अपना ओरिजिनल कंटेंट क्रिएट करता रहा और मुझे मिला क्या, सिर्फ 6000 subscribers, and is very talented. मतलब एक बाहुबली का सॉन्ग है जहां पे उन्होंने कोई भी म्यूजिक इंस्ट्रूमेंट यूज किए बिना पूरा सॉन्ग बनाया है। इतना ज़्यादा टैलेंट होने के बाद, इतने साल यूट्यूब का चैनल रखने के बाद, इतने सारे वीडियोस अपलोड करने के बाद ही हैड ओनली 6000 फॉलोअर्स। लेकिन अचानक जब पॉपुलैरिटी मिल जाता है, हम वो जो लास्ट मोमेंट्स होते हैं सिर्फ उसी चीज़ को देख लेते हैं। पूरा जो स्ट्रगल है, जो हार्ड वर्क है, जहाँ पे हो सकता है कि वो क्रिएटर फ्रस्ट्रेट भी हुआ होगा। लोग किसी को गाली दे के व्यूज़ बना रहे हैं, लोग कोई दूसरों का कंटेंट चोरी करके व्यूज़ बना रहे हैं। ऑफकोर्स ऐसे चैनल ज़्यादा चलता नहीं है, ज़्यादा ब्रांड्स इनके साथ जुड़ते नहीं हैं, लेकिन फिर भी अगर आपको सिर्फ सब्सक्राइबर्स और फॉलोअर्स का ही भूख है, इवन इन दैट केस आपको थोड़ा सा फ्रस्ट्रेशन हो जाता है।
इतने साल बाद, इतने वीडियोस के बाद अगर इनको सक्सेस मिला है, आई थिंक ये ऑलरेडी मिल जाना चाहिए था। मैं आपको इतना गारंटी देता हूँ कि उन्होंने अगर नाइन इयर्स लिया है, आपका नाइन इयर्स नहीं होगा। अगर आपको अपने ऊपर कॉन्फिडेंस है तो आपको यही सक्सेस शायद दो तीन साल में ही मिल जाएगा, लेकिन उतना तो पेशेंस रखना है। इनिशियली हो सकता है कि कुछ टेंस में व्यूज़ आए, कुछ हंड्रेड्स में व्यूज़ आए, बट दैट्स ओके. इतने सारे लोग यूट्यूब में आना चाहते हैं, ऑब्वियसली व्यूज़ तो डिस्ट्रीब्यूट होगा ही। आपका खुद का पहचान बनाने में थोड़ा सा टाइम लगता है। So I hope you give that. हर किसी के पास कोई ना कोई टैलेंट होता है, उस टैलेंट को सप्रेस करके जल्दी सक्सेस मिलना है, जल्दी व्यूज़ मिलना है, जल्दी सब्सक्राइबर्स को बढ़ाना है, ये सोच के अगर हम लोग कहीं पे बैकग्राउंड म्यूजिक लेके, लिरिक्स लेके उसका ही वीडियो बना देना, क्योंकि वो आसान है। एक मूवी का क्लिप लेके उसके ऊपर एक वीडियो बना दो, फेयर यूज़ के बारे में अच्छे से जानना पड़ेगा, वो ठीक से नहीं जानना है, कुछ भी बना देना है और ये सोचते रहना है कि उस पर कॉपीराइट क्लेम नहीं आया, मुझे क्यों आया, उसको कॉपीराइट स्ट्राइक क्यों नहीं आया, मेरे ऊपर क्यों आया। ये सब करने से अच्छा है आपका जो टैलेंट है उसके ऊपर वीडियो बनाओ। आपको नहीं लगता अगर यूट्यूब इतना आसान है तो सारे लोग अपनी नौकरी छोड़ के यूट्यूब में नहीं आ जाते? इतना आसान नहीं है। तीन चीज आपको याद रखना ही है, आपका ओरिजिनलिटी होना चाहिए, आपको कंसिस्टेंट होना चाहिए, एंड सबसे ज्यादा you have to be patient. हो सकता है कि आपका एक साल हो, दो साल हो, तीन साल हो, हो सकता है कि you are in a verge of getting that success, लेकिन आप वहीं पे थक हार के छोड़ देंगे। ऐसे मत होने दो। तो आज का वीडियो में मुझे यही कहना था, थोड़ा सा पेशेंस रखो, everything will fall in place. Thank you so much for watching this video. अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा then please let me know by hitting that thumbs up. Please do subscribe to my channel. Thanks again, take care.